Hi everyone, welcome back to my channel simple home tips. पेट दर्द तुरंत ख़त्म करने वाला gharelu nuskha आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ, जिसे लेते ही पेट दर्द गायब हो जाएगा। आजकल छोटे हों या बड़े, पेट दर्द की प्रॉब्लम बहुत ही कॉमन है, जो कभी भी हो जाता है। दर्द के मारे बेहाल हो जाते हैं, सारे काम बंद हो जाते हैं, फिर पेट पकड़ के बैठे रहते हैं या लेटे रहते हैं, पर चैन नहीं पड़ता। कुछ लोगों को कुछ भी खाते हैं उसके बाद पेट में दर्द शुरू हो जाता है। ऐसे में क्या करें? किसी को गैस की हमेशा प्रॉब्लम रहती है जिसके कारण पेट में दर्द होता है। कई लोग कब्ज से परेशान रहते हैं, दो तीन दिन फ्रेश नहीं होते, जब फ्रेश नहीं होते तो पेट में दर्द होता है। कभी-कभी ज़्यादा स्पाइसी और ऑयली फूड खाने से भी पेट में दर्द करने लगता है। फिर इसका क्या उपाय करें? तो आज पेट दर्द को तुरंत ख़त्म करने के लिए मैं आपके साथ दो gharelu nuskha शेयर करने वाली हूँ, जिसको बनाना बेहद आसान है और इसको लेते ही आपको पेट दर्द में तुरंत आराम मिलेगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि यह नुस्खा क्या है, कैसे बनाना है और कैसे लेना है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। ऐसे ही यूज़फुल वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। पहले नुस्खे के लिए हम लेंगे चौथाई चम्मच अजवाइन। अजवाइन में एंटी स्पास्मोडिक और कार्मिनेटिव गुण पाए जाते हैं, जो गैस के प्रभाव को कम करने के लिए दवाई की तरह काम करता है। साथ ही इसमें थाइमोल नामक कंपाउंड भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है, जिसका उपयोग पेट की बीमारियों से राहत पाने के लिए किया जाता है। इसके अलावे अजवाइन खाने को पचाने में भी मदद करती है, जिससे कि कब्ज की समस्या दूर होती है। तो अजवाइन को हम थोड़ा सा हथेलियों के बीच में क्रश कर लेंगे और उसके बाद एक कटोरी में डाल लेंगे। दूसरी चीज़ हमें लेनी है एक चौथाई चम्मच सौंठ यानी जिंजर पाउडर। सौंठ में एंटी इन्फ्लेमेटरी गुण होते हैं जो पेट की जलन कम करने में मदद करते हैं। एंटी इन्फ्लेमेटरी होने के कारण यह पेट के डाइजेस्टिव जूस को सामान्य रखने में भी हेल्पफुल होता है, जिससे पेट में आराम मिलता है। कब्ज के लिए सौंठ के फायदे बहुत काम आते हैं। सौंठ खाने से पाचन क्रिया बहुत अच्छे तरह से काम करती है। तो इसको भी हम इस कटोरी में डाल लेंगे। और तीसरी चीज़ हमें लेनी है काला नमक। तो यहाँ पर हम एक चौथाई चम्मच काला नमक ले लेंगे। अगर आपके पास काला नमक नहीं है तो आप सेंधा नमक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
अगली चीज़ हमें लेनी है हींग। तो यहाँ पर दो चुटकी हम हींग ले लेंगे। हींग भी पेट दर्द में बहुत फ़ायदा करती है। इसमें कई औषधीय गुण होने के साथ साथ एंटी स्पास्मोडिक जैसे तत्व पाए जाते हैं, जो पेट दर्द के साथ साथ गैस और अपच की समस्या से भी निजात दिलाने का काम करते हैं। तो इन चारों चीज़ों को हम मिला लेंगे और यह नुस्खा बनकर तैयार हो गया है। अब इस नुस्खे को लेना कैसे है? इस नुस्खे को हमें चम्मच से लेकर के और मुंह में फाँक लेना है और ऊपर से दो घूंट गुनगुना पानी पी लेना है। आप इस नुस्खे को इस्तेमाल करते ही देखेंगे कि आपको पेट के दर्द में बहुत राहत मिल गई है। अगर आपके पास अदरक का पाउडर यानी सौंठ नहीं है या फिर हींग नहीं है तो आप कैसे नुस्खे को तैयार करें? तो इसके लिए आप इस दूसरे नुस्खे का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको अजवाइन लेना है। तो अपने हथेलियों पर ही आप एक चौथाई चम्मच अजवाइन को ले लीजिए और काला नमक ले लीजिए स्वादानुसार, लगभग एक चौथाई चम्मच से थोड़ा सा कम। अब इन दोनों चीज़ों को हथेलियों पर ही अंगूठे की सहायता से थोड़ा सा दबाते हुए क्रश कर लेना है ताकि नमक और अजवाइन जो है अच्छी तरह से मिल जाए। अब यह नुस्खा बनकर तैयार हो गया है। तो बस इस नुस्खे को आप मुंह में डाल लीजिए और ऊपर से दो चार घूंट गुनगुना पानी पी लीजिए। कुछ ही मिनट के अंदर में आप देखेंगे कि पेट दर्द आपका गायब हो गया है। तो दोनों ही नुस्खा बहुत ही असरदार है। तो आपके पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हो, जो भी आपको बनाना आसान लगे, आप उस नुस्खे का इस्तेमाल कीजिए। यह ट्राइड एंड टेस्टेड नुस्खा है, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना फीडबैक कमेंट करके शेयर कीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।